अगर आप अपने लिए crop production and management के ऊपर एक मॉडल आइडिया बना रहे हैं या फिर crop production and management में आप लोग साइंस का मॉडल बना रहे हैं या फिर crop production and management की असाइनमेंट file बना रहे हैं तो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत उपयोगी है। तो सबसे पहले आप लोगों को एग्रीकल्चर की डेफिनेशन लिखनी है, यानी growing plants on a large area of land is called agriculture. इसके बाद आप अपनी प्रोजेक्ट file में लिखेंगे what is crop. When plants of same kind are grown and cultivated at one place on a large scale this is called crop. अगर आप चाहें तो क्रॉप की आप ये सिंपल डेफिनेशन भी लिख सकते हैं। इसके बाद आप लोग लिखेंगे कि क्रॉप्स कितने टाइप्स की होती हैं। तो क्रॉप्स दो टाइप की होती हैं, खरीफ क्रॉप्स और रबी क्रॉप्स। खरीफ क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती हैं जो बारिश के मौसम में बीजी जाती है, जैसे पैडी और मेज। और रबी क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती हैं जो विंटर यानी सर्दियों के सीजन में बीजी जाती हैं। तो आपको खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप्स के बारे में भी नॉलेज होनी चाहिए, इसे भी आप अपनी असाइनमेंट file में लिखेंगे। इसके बाद आप अपने मॉडल में या असाइनमेंट file में स्केयर क्रो के बारे में भी लिख सकते हैं। अगर आप मॉडल बना रहे हैं तो स्केयर क्रो जरूर बनाएं। ये एक आर्टिफिशियल सा दिखने वाला इंसान का पुतला है जो कि खेतों में पक्षियों को या जानवरों को भगाने के काम में आता है। असाइनमेंट शीट्स एक एक पेज के ऊपर टॉपिक वाइज लिखी जाती है। तो नेक्स्ट टॉपिक आप लोग लीजिएगा basic practices for crop production. तो crop production क्या है? तो हम लोग इसमें सॉइल को प्रिपेयर करते हैं, सोइंग इसमें बीज बीजते हैं, इसमें मैन्योर लगाते हैं, इरिगेशन सिंचाई करते हैं, बीड्स यानी जो अनवांटेड प्लांट्स आपकी फसल के साथ उगते हैं उनको हटाते हैं, हार्वेस्टिंग यानी फसल को काटते हैं, स्टोरेज यानी कि फसल का भंडारण करते हैं। नेक्स्ट पेज में आप लोग लिखें preparation of soil. Soil preparation का मीनिंग है आपने खेत में हल चलाना है, उसके बाद मिट्टी को लेवल करना है, मिट्टी को लेवल करने के बाद उसमें जो है वो सीड्स जो है वो डालने हैं ताकि प्लांट ग्रो कर सके। तो इसमें मैंने हल के बारे में लिखा है। आप ट्रैक्टर की मदद से भी खेत को जो है वो लूज़ कर सकते हैं, सॉइल को लूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मिट्टी को लूज़ करने की प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं टिलिंग। तो crop production में हमने क्या किया, पहले हमने सॉइल को प्रिपेयर किया, सोइंग इसमें बीज डाले, फिर इसमें मैन्योर लगाया, फिर इरिगेशन इसमें सिंचाई की। इसके बाद हमने अनवांटेड प्लांट को जो फसल के साथ लगे हैं उनको हटाया, फिर हार्वेस्टिंग की, फसल की कटाई की, फिर थ्रेशिंग की, जो सीड्स हैं उसको भूसे से अलग किया और लास्ट में हमने अपने ग्रेन्स को स्टोर किया, अनाज को स्टोर किया। तो नेक्स्ट पेज पर आप लोग लिखेंगे मैन्योर और फर्टिलाइज़र के बारे में। तो प्लांट को जो न्यूट्रिशन है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाशियम है, वो उसको मैन्योर या फर्टिलाइज़र से ही मिलेगा। देखिए जो फर्टिलाइज़र है ये फैक्ट्री में बनता है और प्लांट के लिए इसमें न्यूट्रिशन होता है, आप इसे प्लांट को दे सकते हैं। जो मैन्योर है ये गाय भैंस का गोबर से बनता है और इसमें भी प्लांट के लिए इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है। इसके नेक्स्ट पेज पर आप लोग लिखेंगे इरिगेशन यानी सिंचाई, प्लांट को वाटरिंग करना। तो ओल्ड मेथड्स में आप लोग लिख सकते हैं मोट, मोड ये एक ओल्ड सिस्टम ऑफ इरिगेशन है। इसके बाद आप लोग चेन पंप लिख सकते हैं, चेन पंप जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है। इसके बाद आप लोग ढेकली देख सकते हैं, ये सब पुराने मेथड हैं जो कि पुराने समय में यूज़ होते थे। इसके बाद आप लोग राहत का सिस्टम देख सकते हैं, जहां पर एक बैल की मदद से ज़मीन से पानी बाहर निकाला जाता है। और साथ में ही आप लोग जो है वो मॉडर्न मेथड भी लिखेंगे वाटरिंग के, जिसमें स्प्रिंकल सिस्टम है, ड्रिप इरिगेशन है। ड्रिप इरिगेशन का मीनिंग है कि प्लांट की जड़ में डायरेक्टली पानी लगाया जाता है, और स्प्रिंकल सिस्टम का मतलब है कि फवारे के साथ पानी देना। घर में पाइप के साथ आप भी प्लांट्स को पानी देते होंगे तो वो क्या है आपका स्प्रिंकल सिस्टम। ड्रिप इरिगेशन ज़्यादा बेहतर है क्योंकि प्लांट की रूट को पानी दिया जाता है। तो आप अपने मॉडल में एक छोटा सा ड्रिप इरिगेशन का पार्ट भी बना सकते हैं। असाइनमेंट शीट के अगले पेज पर आप लोग लिखेंगे प्रोटेक्शन फ्रॉम बीड्स, यानी कि जो अनवांटेड प्लांट्स फसल के साथ उगते हैं उनको बीड्स बोलते हैं। तो इन बीड्स को कैसे रिमूव किया जाता है? इन बीड्स को मैनुअली आप हाथ से रिमूव कर सकते हैं, घर में रखे हुए औजारों से रिमूव कर सकते हैं, या फिर बीड्स को रिमूव करने के लिए आप केमिकल मेथड्स का यूज़ भी कर सकते हैं। आप लोग मार्केट से एक बिड्डी साइड यूज़ कर सकते हैं, बिड्डी साइड खरीद सकते हैं और इस बिड्डी साइड को स्प्रे पंप की सहायता से खेत में छिड़का सकते हैं और अनवांटेड प्लांट से जो है वो मुक्ति पा सकते हैं। अब नेक्स्ट पेज पे आप लोग लिखेंगे हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग यानी फसल को काटना। तो फसल को आप लोग हाथ से भी काट सकते हैं जो आपके घर में लोकल औजार प्रेजेंट हैं, और जो फसल है हाथ से काटने में काफ़ी टाइम लगता है, मैनुअल काम करने में समय लगेगा, तो इसके लिए आप लोग एडवांस मशीन्स का भी यूज़ कर सकते हैं फसलों की कटाई के लिए। तो मार्केट में ऐसी भी मशीन्स अवेलेबल है जहां थ्रेशिंग और हार्वेस्टिंग दोनों ही साथ में हो जाती है। थ्रेशिंग में आप लोग जो हस्क है, जो भूसा है, उससे जो सीड्स हैं उनको अलग करते हैं। असाइनमेंट फाइल के नेक्स्ट पेज पर आप लोग लिखेंगे स्टोरेज, यानी जो आपने अनाज इकट्ठा किया है इसको आप कहाँ स्टोर करेंगे। अपने घर में एक लोहे की टैंकी में भी स्टोर कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा अनाज है, जैसे सरकार है वो बड़े-बड़े गोदाम बनाती है अनाज को स्टोर करने के लिए, जिसे कि हम लोग सिलोस बोलते हैं या फिर ग्रेनरीज बोलते हैं। बेटा लास्ट पेज पे आपने लिखना होता है कंक्लूजन, कि जो ये आपने मॉडल बनाया है या जो असाइनमेंट फाइल बनाई है, जो आपने टॉपिक लिया है, इसका कंक्लूजन क्या है। तो कंक्लूजन ये है कि crop production हमारे लिए बहुत उपयोगी है, इसके बिना हमें फसलें, अनाज, दूध, अंडे ये सब चीज़ें मिल नहीं सकती हैं। आप लोगों को ये असाइनमेंट फाइल कैसे लगी कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताएं। Show support, like, share, subscribe.